Hello friends, welcome to A B classes. Friends, आज का सब्जेक्ट है industrial engineering. Industrial engineering के अंदर आज मैं समझाने वाला हूं plant layout. यदि फ्रेंड्स आप plant layout की डेफिनेशन, plant layout के टाइप्स, plant layout के ऑब्जेक्टिव समझना चाहते हैं तो वीडियो पूरा जरूर देखें। industrial engineering के और भी वीडियो मैं डाल चुका हूं, वह आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सभी वीडियो की लिंक दे रखी है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। एक प्लेलिस्ट भी बना रखी है industrial engineering के नाम से, उसमें भी जाकर आप सारे वीडियो देख सकते हैं। ऐसे फ्रेंड्स हमारे जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज फ्रेंड्स, जो आपको रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा दिख रहा है उस पर टच करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन पर क्लिक कर लें, जिससे कि जब भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। अब फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो टॉपिक लिखा plant layout, यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ समझाना, सिर्फ आपको ध्यान से सुनना है और समझना है। प्लांट सभी लोग जानते होंगे फ्रेंड्स, कोई भी कंपनी, कोई भी फैक्ट्री जिसमें हमें प्रोडक्शन करना है, किसी प्रोडक्ट का निर्माण करना है, उस उस उसको क्या बोलते हैं? प्लांट बोलते हैं। अब ये प्रोडक्शन करने से पहले हम क्या करते हैं, प्लांट को बनाते हैं। उस प्लांट को बनाने से पहले भी हम क्या करते हैं, प्लांट का एक लेआउट तैयार करते हैं। लेआउट होता है एक किस्म का, अगर हम नॉर्मल भाषा में बोले तो एक मैप होता है। क्या होता है? मैप होता है। वह पूरा जो प्लांट के अंदर ही हम क्या करते हैं, पूरा कंप्लीट करते हैं, उसे बोलते हैं plant layout. ये plant layout बनाने का पर्पज क्या होता है? ये plant layout बनाने का पर्पज होता है फ्रेंड्स, जो भी हमारे काम होना है, किसके ऊपर काम होंगे, मशीन के ऊपर होंगे, रॉ मटेरियल का मूवमेंट होगा, वर्कर के लिए जगह होगी, हमारे मटेरियल को स्टोर करने के लिए जगह होगी। तो ये जो हमारी मशीन है उनकी जगह या प्लेसेस फिक्स करना, हमारे जो वर्किंग प्लेसेस है उनको फिक्स करना, मटेरियल को स्टोर करने के लिए जगह फिक्स करना, यह सभी कामों के लिए हम क्या करते हैं, पहले से ही एक प्लांट का लेआउट तैयार कर लेते हैं, जिससे हम प्लांट को एक कंप्लीट बना सकें। उसमें क्या होगा, जो हमारे ऑपरेशन होंगे प्रोडक्ट के, वह मशीनों को इस तरह सेट करना होगा फ्रेंड्स कि हमारे प्रोडक्ट पे जो ऑपरेशन हो वह एक के बाद एक सही तरीके से हो, जिससे कि मटेरियल का मूवमेंट कम हो। और जो वर्कर का मूवमेंट है, वर्कर के काम करने के लिए जो मूवमेंट है वह भी जगह इस तरह देना चाहिए जी वर्कर फ्री होकर आसानी से काम कर सके। और मटेरियल को स्टोर करने का भी स्थान इस तरह होना चाहिए कि उसको आसानी से स्टोर कर सकें। और जो हम मटेरियल को स्टोर करने के बाद बाहर भेजेंगे या अंदर लाएंगे मटेरियल मशीनों के ऊपर, वह उसके लिए भी डिस्टेंस अधिक दूरी तय ना करना पड़े, जिससे कि टाइम वेस्ट ना हो।
और हमारी इस तरह plant layout तैयार करना चाहिए कि हमारे कोई भी एक्सीडेंटल केस कम हो और वो क्या हो, सुरक्षित हो जिसे बोलते हैं, ठीक है, और टाइम सेविंग हो और हमारी कॉस्ट कम से कम लगे और हमारा फायदा अधिक से अधिक हो। इस तरह का हम एक plant layout बनाते हैं। नॉर्मल हमें सबसे पहले तो plant layout क्या होता है यह हमें क्या करना पड़ता है, डिफाइन करना पड़ता है। तो यहाँ पर डेफिनेशन लिखी हुई फ्रेंड्स, नॉर्मल आप समझ सकते हैं plant layout क्या है। जो भी प्लांट के अंदर मशीन है या वर्कर है या सर्विस सेंटर है या फिर स्टोर है, उनका जो एक अरेंजमेंट है या फिर ऐसा कह सकते हैं सही तरीके से अरेंजमेंट करना ही क्या क्या होता है, plant layout होता है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब फ्रेंड्स इसके ऑब्जेक्टिव समझेंगे, फिर इसके बाद हम इसके टाइप समझेंगे। वैसे टाइप्स में पढ़ के सुना देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ प्रोडक्ट और लाइन लेआउट टाइप, प्रोसेस और फंक्शनल लेआउट होता है, फिक्स्ड और पोजीशन लेआउट होता है, कॉम्बिनेशन लेआउट होता है, ग्रुप लेआउट होता है। इन सभी को समझेंगे, लेकिन सबसे पहले इसके ऑब्जेक्टिव क्या है plant layout के, उसको समझ लेते हैं। ऑब्जेक्टिव फ्रेंड्स plant layout बनाने का क्या पर्पज है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो यहाँ पर पढ़ लेते हैं, इससे आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा plant layout क्या होता है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो भी plant layout का जो ऑब्जेक्टिव मेन होना चाहिए उसमें क्या होना चाहिए, जो मटेरियल का मूवमेंट है वह सही से ए, क्या होना चाहिए, मतलब इंश्योर होना चाहिए, जिससे ऐसा बनाना चाहिए material handling का मूवमेंट कि उसका मूवमेंट कम से कम हो और समय उसमें ज्यादा से ज्यादा सेव हो। इसके अलावा फ्रेंड्स क्या होता है, जो भी हमारी ये जो स्पेस अवेलेबल करा रहा है उसका सही से उपयोग होना चाहिए, वेस्टेज नहीं होना चाहिए कि कोई भी जगह खाली छोड़ दी। तो इस तरह जितना भी हमारे पास जगह है उसका सही से सदुपयोग होना चाहिए। इसके अलावा जो भी हमारे प्रोडक्शन सेंटर हैं और जो भी सर्विस सेंटर हैं उनके लिए सही से स्थान होना चाहिए, जिससे कि प्रोडक्शन में कोई प्रॉब्लम ना हो, सर्विस में कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके बाद होता फ्रेंड्स नेक्स्ट लिखा हुआ फ्रेंड्स, जो भी हमारा वर्क प्लेस है उनकी प्रॉपर डिजाइन होनी चाहिए। जैसे पांचवें नंबर पर लिखा हुआ फ्रेंड्स कि जो भी हमारे वर्कर का मूवमेंट होता है, एक मशीन से दूसरी मशीन की ओर जा रहा है या फिर अदर कोई काम है, तो उनका मूवमेंट कम से कम रहना चाहिए, जिससे कि समय को सेव किया जा सके और उन पर लेबर पे जो हमारा लोड है वह कम से कम पड़े। नेक्स्ट लिखा हुआ फ्रेंड्स, जो भी हमारे सिक्स नंबर में लिखा हुआ है, ये हो गया श्रमिक इसके लिए, लेबर के लिए। नेक्स्ट सिक्स नंबर लिखा हुआ है फ्रेंड्स कि जो भी हमारा प्रोडक्शन हो रहा है उसमें क्या होता है, मटेरियल जब हम दूसरी एक जगह एक मशीन से दूसरी मशीन पे ले जा रहे हैं तो वेटिंग नहीं होनी चाहिए, मतलब कंटिन्यूस सप्लाई होनी चाहिए मटेरियल का। वेटिंग का मतलब होता है ऐसा नहीं कि स्टोर करके रखे हैं हम, उसका उपयोग नहीं हो पा रहा है या हमारी मशीनें सही से काम नहीं कर, कर पा रही हैं, जिससे हमारा प्रोडक्शन रेट कम हो रहा है। तो क्या है, वेट इस तरह डिजाइन होना चाहिए कि एक के बाद एक प्रोडक्ट का निर्माण होते जाए और वो भी हमारा जो भी प्लांट में कहाँ हमारा मटेरियल स्टोर हो रहा है वो भी सप्लाई होते रहे। ठीक है। नेक्स्ट लिखा हुआ फ्रेंड्स ये सेवन नंबर में, जो भी हमारे वर्कर हैं उनके लिए सेफ्टी का भी पूरा ध्यान रखा रखना चाहिए, इस तरह का हमारा plant layout होना चाहिए। नेक्स्ट एट नंबर में लिखा हुआ फ्रेंड्स की लंबाई चौड़ाई के साथ साथ ऊंचाई का भी ख्याल रखना चाहिए, तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम ना हो।
नेक्स्ट नाइन नंबर में लिखा है बहुत इंपॉर्टेंट, प्लांट इस तरह फ्लेक्सिबल होना चाहिए फ्रेंड्स कि हमें जरूरत पड़ने पर उसमें हम क्या कर सकें और उसको बढ़ा सकें। बढ़ाने का मतलब प्लांट को और इंक्रीज कर सकें, उसकी उसको और ज्यादा से ज्यादा उपयोग कर सकें। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्लेक्सिबिलिटी का भी मतलब समझ गया होंगे। फ्लेक्सिबिलिटी का मतलब हमारा एक छोटा प्लांट है, अगर हम उसको थोड़ा और बड़ा करना चाहते हैं, उसमें और यूनिट बढ़ाना चाहते हैं तो उसमें और बढ़ा सकें, इस तरह की डिजाइन होनी चाहिए। अब फ्रेंड्स जो डिफरेंट टाइप्स के plant layout होते हैं उनको भी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स पहला जो आपको दिख रहा होगा प्रोडक्ट और लाइन टाइप। कौन सा? प्रोडक्ट और लाइन टाइप। लाइन टाइप का मतलब होता है एक ही लाइन में सभी को लगाना मशीनों को। तो हम जानते हैं प्लांट की अच्छी तरह हमने इससे पहले भी समझा चुके हैं, आप पढ़ भी चुके हैं। प्लांट के अंदर होता क्या है, हमारे पास सबसे पहले रॉ मटेरियल होता है जो कि कहाँ होता है, स्टोर के अंदर होता है। यहाँ पर जो भी हिंदी हिंदी लिखी हुई फ्रेंड्स इसकी टेंशन नहीं लें, या इसका मतलब है रॉ मटेरियल किसके अंदर है, स्टोर के अंदर है। उसके बाद हम इस तरह लाइन में सेट करते हैं कि जो भी हमारे एक मटेरियल के ऊपर ऑपरेशन हो रहा है वह एक के बाद एक होते हैं एक ही लाइन में। जैसे कि रॉ मटेरियल यहाँ से ट्रांसफर हुआ तो हमारे पास कोई ड्रिलिंग मशीन है जहाँ पर ड्रिल हुआ, उसके बाद कोई बोरिंग मशीन लगी हुई, मान लिया मैंने एक एग्जाम्पल है तो वहाँ पर बोरिंग हुई, फिर ग्राइंडिंग करना तो नेक्स्ट मशीन ग्राइंडिंग पे लगाएंगे, फिर इसके बाद मिलिंग करना तो मिलिंग, इसके बाद इंस्पेक्शन होगा, उसके बाद जो फिनिश प्रोडक्ट कंप्लीट हो जाएगा वह हम फिर से स्टोर में कंप्लीट प्रोडक्ट को रख देंगे। तो हमारे कहने का मतलब फ्रेंड्स कि जो भी हमारे हमें पता है हमारे प्लांट में कौन सा प्रोडक्शन होता है, किस प्रोडक्ट का निर्माण होता है, तो उसमें कौन कौन से ऑपरेशन होते हैं वह भी मालूम होता है। तो अगर हम सारे ऑपरेशन जो एक के बाद एक हो रहे हैं स्टेप बाय स्टेप, जिनकी पहले जरूरत है वो पहले, जिनकी बाद में जरूरत है उसके बाद, उस तरह मशीनों को अगर एक ही लाइन में सेट कर दें तो वह कहलाता है प्रोडक्ट और लाइन लेआउट। तो ये डिजाइन हम इस तरह की बनाएंगे फ्रेंड्स, अगर हमें कोई प्रोडक्ट का निर्माण करने के लिए तो लाइन लेआउट कहलाएगा। नेक्स्ट टाइप का समझते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स प्रोसेस और फंक्शनल लेआउट। अब इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, फंक्शनल लेआउट में कैसा बनता है इसको ध्यान से सुनिए। इसमें फ्रेंड्स क्या होता है, अलग अलग डिपार्टमेंट बना दिए जाते हैं, जिसे बोलते हैं अलग अलग शॉप बनाना, कि वहां पर एक शॉप में स्पेशल सारे काम उसी के अंदर होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो जैसे कि हमारा स्टोर होगा फ्रेंड्स, उसके अंदर मटेरियल रखा हुआ है। अब हमें किसी फाउंड्री शॉप के अंदर कोई काम करना, तो एक फाउंड्री शॉप के अंदर फाउंड्री से रिलेटेड जितने भी काम होंगे वो इसी शॉप के अंदर होंगे। अगर टर्निंग शॉप टर्निंग के काम है तो टर्निंग शॉप के अंदर होंगे, मिलिंग के काम है उसके अंदर होंगे, ग्राइंडिंग काम, इस तरह वेल्डिंग शॉप, ड्रिलिंग शॉप और इंस्पेक्शन शॉप जो भी डिपार्टमेंट है और जो भी हीट ट्रीटमेंट डिपार्टमेंट है, ये सभी अलग अलग बनाते हैं। जैसे मान लिया मुझे फाउंड्री में काम है तो रॉ मटेरियल कहाँ जाएगा, फाउंड्री के अंदर जाएगा, उसमें जो भी काम होंगे वो फाउंड्री के अंदर हो जाएंगे। इसके अंदर हमें टर्निंग ऑपरेशन करना है तो टर्निंग शॉप के अंदर होगा। उसके बाद सीधा मुझे हीट ट्रीटमेंट करना है तो कहाँ जाएंगे, सीधा हमारे हीट ट्रीटमेंट डिपार्टमेंट में जाएंगे। उसके बाद अगर मुझे मान लो मिलिंग करना है तो उसमें मिलिंग करेंगे, इसके बाद ग्राइंडिंग करना है या ड्रिलिंग। इस तरह ये कहने का मतलब अलग अलग शॉप है, जिस काम जैसे हमारा प्लांट है उसमें उस जिस तरह के काम होते हैं उस तरह हम सेट करते हैं। ठीक है, ये अलग अलग बने जाते हैं, जिस टाइप का हमें ऑपरेशन चाहिए उस टाइप की शॉप में हमें उस प्रोडक्ट को ले जाना पड़ेगा, वहां पर उसी टाइप के ऑपरेशन होंगे। तो सीध कहने का मतलब सेपरेट सेपरेट शॉप बना दिए जाते हैं कंपनी के अंदर, उसे बोलते हैं फंक्शनल लेआउट। अब नेक्स्ट टाइप का समझते हैं फ्रेंड्स, और जी यहाँ पर लिखा हुआ है इसको नहीं समझ पा रहे हो कि हमारा कंप्लीट प्रोडक्ट स्टोर में ले जाना। नेक्स्ट टाइप का समझते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट है friends fixed position layout. Fixed position layout में क्या होता है फ्रेंड्स कि एक प्लेस या एक जगह स्थान फिक्स कर दिया जाता है कि यहाँ पर एक ऑपरेशन फिक्स होना है या जो भी प्रोडक्ट का निर्माण, तो वहीं पर जाके सभी कामों को करना पड़ेगा। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ यहाँ पर हमने मान लिया मेन यूनिट यहाँ पर बनी हुई, तो लेबर भी यहीं पर आएगी काम करने, ठीक है, और हमें रॉ मटेरियल भी यहीं पर पहुंचाना पड़ेगा, अन्य कोई मटेरियल या अदर सुविधा भी यहीं पर पहुंचाना पड़ेगा, और भी अन्य जो भी ऐसे कि डिसेंबल पार्ट है तो असेंबल करने के लिए भी यहीं पर लाना पड़ेगा, और जो भी टूल्स हैं और और जो भी हमारे इक्विपमेंट है वह भी कहाँ मिलेंगे, यहीं पर मिलेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इनको क्या करना पड़ता है, यहाँ पर प्रोडक्ट को हम ट्रांसफर नहीं कर रहे हैं। जैसे कि रॉ मटेरियल हमने अदर बताए हुए थे कि उसको हम जो भी हमारी लेबर काम कर रही है मशीनों के पास हम रॉ मटेरियल को ट्रांसफर कर रहे हैं अलग अलग प्लेसों पर, ऐसा नहीं है। लेकिन इसमें क्या होता है, एक मेन यूनिट बना दी जाती है और जो भी अदर हमारे पास है, कोई असेंबली करना है या फिर हमारी रॉ मटेरियल है या हमारी लेबर है या फिर कोई टूल्स हैं, वह सभी यहीं एक ही जगह है वहीं पर ले जाना पड़ता है। इस टाइप को के क्या जो plant layout होता है उसे बोलते हैं फिक्स्ड पोजीशन लेआउट। अब नेक्स्ट टाइप का समझ लेते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कॉम्बिनेशन लेआउट। ठीक, कॉम्बिनेशन मतलब मशीनों का कॉम्बिनेशन, लेकिन याद रखें मशीनों का कॉम्बिनेशन का मतलब यहाँ एक ही प्रकार की मशीनों से। जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है एफ, जैसे मैंने मान लिया फोर्जिंग शॉप है, तो फोर्जिंग की जितनी भी मशीनें होंगी, जितने भी टाइप के फोर्जिंग ऑपरेशन होते हैं, वह एक ही शॉप में एक लाइन में लगा देंगे। इस तरह जो हमारी गियर कटिंग शॉप है उसकी जो मशीनें हैं उनको एक ही स्थान में लगा देना, ठीक है, एक ही लाइन में लगा देना, ठीक है, कंबाइंड कर देना, ठीक है। ऐसी हीट ट्रीटमेंट के जो भी हमारी हीट ट्रीटमेंट की सुविधा है, ठीक है, फर्नेस वगैरह है, उसको एक ही लाइन में लगा देना। और जो भी हमारा जैसे गियर का एग्जाम्पल लिया, फिनिशिंग प्रोडक्ट है, गियर फिनिशिंग, उसको एक ही तरह, मतलब जिस टाइप की मशीनें एक टाइप की मशीनों को एक ही जगह पूरी उनको सेट कर देना, इस टाइप का जो कॉम्बिनेशन लेआउट कहलाता है फ्रेंड्स। जैसे कि यहाँ पर इसमें डायग्राम में समझाया गया है, यहाँ पर रॉ मटेरियल की बात कर रहे हैं, रॉ मटेरियल आएगा, जैसे कि हमें फोर्जिंग शॉप में कोई ऑपरेशन करना है, मतलब इसी मशीन पे अगर हमें ऑपरेशन हो रहा है उसको आगे बढ़ाना है, इस तरह बढ़ाते हुए हमारा फिनिश प्रोडक्ट कहाँ जाएगा, हमारी कहाँ पहुंच जाएगा, स्टोर में पहुंच जाएगा कंप्लीट होने के बाद, ठीक है। लेकिन और मशीनों का यूज नहीं हुआ, याद रखें। तो हमारा कहने का मतलब है कि जिस फोर्जिंग शॉप है तो मतलब फोर्जिंग टाइप की जितनी मशीनें एक ही शॉप में रख देना। जब भी हमें फोर्जिंग के किसी भी टाइप के ऑपरेशन की आवश्यकता होती है तो हमें पता है शॉप में जाएंगे तो उन मशीनों पे अलग अलग लगी हुई, जिस टाइप का ऑपरेशन उस टाइप का ऑपरेशन कर लेंगे। उसके बाद हमें गियर कटिंग में जिस टाइप की मशीन का यूज करना है उस टाइप की मशीन का यूज करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह हम कर लेंगे। इसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हम देखें तो हमारा सीधा कहने का मतलब ये होता है कि एक ही टाइप के जो भी ऑपरेशन होते हैं उनको क्या करना है, एक शॉप में या एक लाइन में तैयार करना है या मशीनों को सेट करना है। फोर्जिंग शॉप है उसमें फोर्जिंग टाइप की, अदर कोई शॉप है तो उसमें उस टाइप के, जी यहाँ पर एग्जांपल लिखी, इसके लिए आप वेल्डिंग भी लिख सकते हैं, कास्टिंग भी लिख सकते हैं या अदर कुछ भी लिख सकते हैं। ठीक है, हमें ये दिखाना है कि एक ही टाइप की मशीनें लगी हुई हैं एक ही शॉप की। इस तरह देखो यहाँ पर गियर कटिंग की लगी हुई है, यहाँ पर फर्नेस की लगी हुई है, यहाँ पर फिनिशिंग गियर की लगी हुई है। समझ गया हूँ फ्रेंड्स कॉम्बिनेशन लेआउट क्या होता है। अब नेक्स्ट टाइप का लेआउट है उसको भी समझ लेते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स ग्रुप लेआउट। ग्रुप मतलब होता है फ्रेंड्स यहाँ पर ग्रुप बनाना। अब ग्रुप बनाना क्या होता है इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे हमारे पास डिफरेंट टाइप्स के प्रोडक्टों का निर्माण होना है, उनमें डिफरेंट टाइप्स के ऑपरेशन होना है। जैसे कि हमारे मान लो कोई प्रोडक्ट है उस पर हमें उसको बनाना है, ठीक है। अब उसमें हमने मान लिया कि पांच टाइप के ऑपरेशन होना है और पांच मशीनों का यूज होना है, तो हम क्या करेंगे उन पांचों मशीनों को एक स्थान पर ग्रुप बना लेंगे, जिससे कि उस प्रोडक्ट का कंप्लीट क्या हो सके, एक ही जगह निर्माण हो सके। इस तरह पूरी कंपनी के अंदर अगर हमारे पास डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है, तो अलग अलग प्रोडक्ट पे कई बार अलग अलग ऑपरेशन भी होते हैं। तो हमें जिस टाइप के ऑपरेशन चाहिए एक प्रोडक्ट के ऊपर, उस टाइप के अलग अलग ग्रुप बना लेना, जिससे कि सभी प्रोडक्ट एक ही जगह अलग अलग टाइप से फिनिश हो सके। समझ में आया होगा। जैसे कि एक प्रोडक्ट पे पांच ऑपरेशन होना है तो पांचों मशीनों को एक जगह रख देना और वहां पर आसानी से उस पर सारे ऑपरेशन होकर प्रोडक्ट कंप्लीट हो सके। मान लिया दूसरा प्रोडक्ट है उस पर डिफरेंट टाइप के ऑपरेशन होना, होना है, तो वहां पर डिफरेंट टाइप की मशीनें एक जगह रख के ग्रुप बना के वहां पर उस प्रोडक्ट का निर्माण किया जा सकता है। इस तरह ग्रुप बनाना कंपनी के अंदर इस तरह का लेआउट तैयार करना, उसे बोलते हैं ग्रुप लेआउट। यहाँ पर दिख रहा होगा रॉ मटेरियल आया, अगर मैंने मान लिया ये जो एक ग्रुप है हमारा, यहाँ पर एक कंप्लीट प्रोडक्ट होना है, तो हमने एक ग्रुप बना दिया, सारी मशीनों को लगा दिया जिस जिस टाइप की होना है। टी मीन्स टर्निंग है, एम मीन्स मिलिंग मशीन है, D means drilling machine, S G मतलब सरफेस ग्राइंडिंग और सी जी मतलब सिलेंड्रिकल ग्राइंडिंग। एक एग्जाम्पल लिया फ्रेंड्स कि हमने इस तरह की सेट कर लिया। मान लो ये कोई प्रोडक्ट है इसका निर्माण होना, तो हमने इस पे जो भी ऑपरेशन होना है वो एक साथ सेट कर लिए सारे, कंप्लीट प्रोडक्ट असेंबली होके यहाँ पर जो स्टोर है वहां पर प्रोडक्ट हो जाता है। जैसे ही मान लिया कोई दूसरा प्रोडक्ट है उस पर डिफरेंट टाइप के ऑपरेशन होना तो उनको एक साथ कंबाइन कर लिया। इस तरह तीसरे कोई प्रोडक्ट है उस पर अलग टाइप के ऑपरेशन होते हैं, तो उन पे जो मशीनें यूज होने वाली उनको एक ग्रुप में कंबाइन करके हमने वहां सेट कर लिया, तो इसे बोलते हैं ग्रुप लेआउट। तो फ्रेंड्स समझ में आया होगा, मैंने कोशिश की थ्योरी एग्जाम के पर्पज से जो भी आज समझाने की plant layout के बारे में। यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you friends.